हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की क्लास में हम एक ऐसे टॉपिक पर पढ़ने वाले हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण संरचना है और वो है रक्त यानी blood. तो फ्रेंड्स, blood जो है ये general science के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। कई एग्जाम्स में मतलब इतने क्वेश्चन आए हुए हैं, बार-बार रिपीट हुए हैं। तो जिन बच्चों ने blood के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं पढ़ रखी है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्लास। तो यहाँ रक्त परिसंचरण तंत्र के पार्ट टू में हम blood को पढ़ेंगे। तो देखिए जो blood है वो किस तरीके का होता है, इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो ये हम पढ़ेंगे। और यहाँ इस नोट्स का एक एक लाइन अपने आप में क्वेश्चन बना हुआ है, बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन रिपीट हुए हैं यहाँ से। तो फ्रेंड्स आइए हम जानते हैं कि blood क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, blood के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं। blood में यानी जो रक्त है उसके अंदर मेनली हम आज plasma के बारे में पढ़ेंगे कि plasma क्या होता है। लेकिन उससे पहले हम रक्त के बारे में जानेंगे कि रक्त क्या होता है, blood क्या होता है। तो हम यहाँ बात करेंगे थोड़ा वैज्ञानिक तौर पे कि जो रक्त है, blood है, वो क्या होता है, यानी रक्त क्या होता है। तो यहाँ पर हम क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं कि हम सबसे पहले यहाँ पर रक्त को बताएंगे कि रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त क्या है? एक तरल संयोजी ऊतक है। तो फ्रेंड्स तरल संयोजी का मतलब, तरल तो हमें पता है रक्त तरल रूप में होता है, ठीक है ना। और ऊतक का मतलब ये बहुत सारी प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है, लेकिन संयोजी का मतलब पूरे शरीर में संचरित होता है। इसलिए फ्रेंड्स इसको क्या बोलते हैं? फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, यानी तरल संयोजी ऊतक कहते हैं इसे। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ है ये। ठीक ऐसे ही ये एक हल्का क्षारीय तरल है, मतलब स्लाइटली एल्कलाइन फ्लूइड है, मतलब ये प्रकृति में थोड़ा सा क्षारीय है, इसलिए इसका जो पीएच है वो कितना होता है? 7.4 होता है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम्स में पूछा हुआ है। अब रक्त की जो मात्रा है, मानव शरीर के अंदर रक्त की मात्रा अगर बात करें तो हम कहेंगे 5 से 6 लीटर होता है, यानी 5 से 6 लीटर इसकी अमाउंट है। अब रक्त को पढ़ेंगे हम, जैसे अभी पढ़ रहे हैं, तो वैज्ञानिक तौर पे यानी जब स्पेशली जो मेडिकल रिलेटेड जो स्टडी होती है तो उस रक्त को हम बोल, उस स्टडी को बोलते हैं हम हीमेटोलॉजी, यानी रक्त के अध्ययन को क्या बोलते हैं? हीमेटोलॉजी। ये भी अपने आप में एक फेमस क्वेश्चन है। अब बात करेंगे रक्त बनता कहाँ है हमारे शरीर में, इसका निर्माण यानी फॉर्मेशन कहाँ होता है। तो हम जानते हैं अस्थि मज्जा में, यानी bone marrow में। तो अस्थि मज्जा क्या है दोस्तों? जो हमारी अस्थियां होती हैं उनके अंदर का जो मुलायम भाग होता है, सॉफ्ट पार्ट ऑफ बोन, उसी को हम अस्थि मज्जा बोलते हैं। तो bone marrow में इसका निर्माण होता है। लेकिन हमारे अंदर वयस्क के अंदर bone marrow में निर्माण हो रहा है। वयस्क मतलब जन्म के बाद में, वयस्क तो हमारे उम्र के हिसाब से वयस्क बोल रहे हैं यानी एडल्ट बोल रहे हैं, बट आफ्टर बर्थ यानी जन्म के पश्चात अस्थि मज्जा में बनता है। लेकिन जन्म से पहले हमारे शरीर के दो मुख्य अंग हैं, उनके अंदर रक्त का निर्माण होता है और वो अंग है यकृत यानी लीवर और प्लीहा यानी spleen. ठीक है दोस्तों, तो ये भ्रूणावस्था के दौरान यानी फीटल लाइफ के अंदर कहां बनता है? बोले यकृत व प्लीहा में। तो जन्म के बाद में तो इन अस्थि मज्जा में बनता है, लेकिन भ्रूणावस्था में यानी जब गर्भावस्था में है शिशु तो उसके यकृत और प्लीहा में रक्त का निर्माण होता है। अब दोस्तों जो प्लीहा है उसके लिए एक स्पेशल शब्द यूज किया गया है। प्लीहा को शरीर का blood bank बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शरीर का blood bank बोलते हैं, या फिर इसको rbc का कब्रिस्तान भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये blood bank और कब्रिस्तान क्या है? तो हम यहाँ बोलेंगे blood bank तो इसलिए है कि जैसे बैंक में हम पैसे जमा करवाते हैं, हमारे पैसे जमा करवाते हैं, जरूरत पड़ने पे वापस निकाल लेते हैं, वैसे ही हमारा जो spleen है यानी जो प्लीहा है, जिसका एक अन्य नाम है, इसको हम तिल्ली भी बोलते हैं, है ना, ये हमारे आमाशय के ठीक नीचे स्थित होती है। तो इसको हम आप कह सकते हैं blood bank कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर तीन लगभग 300 ml जो रक्त है, 300 ml blood है वो भरा रहता है किसी भी टाइम, और एक्सीडेंट के केस में या शरीर को जरूरत पड़ने के केस में वहां से निकलकर बाहर आ जाता है। तो दोस्तों blood bank बोलते हैं। ऐसे ही rbc का कब्रिस्तान क्यों बोलते हैं कि जो परिपक्व rbc है, या फिर आप कह सकते हैं 120 दिन के बाद में rbc है वो बूढ़ी हो जाती है। rbc का लाइफ स्पान कितना है, जीवन काल कितना, 120 दिन होता है। आगे हम पढ़ेंगे rbc के बारे में। तो ये मृत हो जाती है, तो एक तरीके से जो मृत rbc का, मृत rbc का भक्षण करती है, ये मृत rbc का क्या करती है, भक्षण, उसको खा के नष्ट कर देती है, इसलिए इसको बोल देते हैं rbc का कब्रिस्तान, graveyard of rbc. अब ऐसे ही दोस्तों ये जो निर्माण की प्रक्रिया हो रही है, इस निर्माण की प्रक्रिया को हम एक वैज्ञानिक नाम देंगे, यानी रक्त के निर्माण की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, तो वो दोस्तों हो hemopoiesis बोलते हैं। क्या बोलते हैं? hemopoiesis. तो यहां पर हर लाइन अपने आप में एक क्वेश्चन है और ये एग्जाम्स में आए हुए हैं, गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में स्पेशली जो Group D और SSC के जो एग्जाम्स हैं उनमें काफी बार आए हुए क्वेश्चन हैं। अब दोस्तों चलते हैं रक्त का संगठन, यानी जो रक्त हम देख रहे हैं उसके अंदर क्या है। बोले देखने में तो लाल रंग का तरल दिख रहा है, कैसा दिखता है? लाल रंग का तरल, यानी तरल यानी पानी जैसा है, लेकिन रंग कैसा है? बोले लाल है। लेकिन इसके अंदर बोले दो प्रकार की चीजें हैं, दो भाग हैं इसके। तो हम कैसे बताएंगे दो भागों को? बोले ये ऐसे कोई परख नली है, उस परख नली के अंदर या फिर जो वायल होती है जिसमें हम रक्त लेते हैं, सैंपल लेते हैं प्रयोगशाला में, जब हमें कोई बीमारी हो जाती है तो उसमें हम पूरा रक्त जब ऐसे भर देते हैं और थोड़ी देर के लिए उसमें रख देते हैं तो दोस्तों क्या होगा? बोले ऐसी दिखेगी, यानी ऊपर वाला जो भाग है वो थोड़ा पीले रंग का हो जाएगा, नीचे वाला भाग है वो थोड़ा सा लाल रंग का दिखेगा। अब ये जो पीले रंग वाला भाग है दोस्तों ये ऊपर वाला है और इसको बोलते हैं plasma. तो रक्त का संगठन बात करें तो रक्त का एक भाग हो गया plasma, रक्त का एक भाग क्या हो गया? plasma. तो plasma ये ऊपर वाला है, देखने में रंग कैसा दिख रहा है? बोले ये तरल भाग है। कैसा भाग है दोस्तों? ये तरल भाग है, पानी जैसा ही है, इसका रंग हल्का पीला है, पेल येलो, हल्का पीले रंग का आपको दिख रहा है। लेकिन कुल रक्त का देखो ये आधे से ज्यादा हिस्सा है, कुल रक्त जो है हमने लिया था उसका आधे से ज्यादा हिस्सा है। तो बोले रक्त का 55% भाग, रक्त का जो 55%, 55% जो पार्ट है वो क्या होता है, plasma ही होता है। तो अब plasma को हम परिभाषित करें तो क्या बोलेंगे, बोले रक्त में से अगर हम रक्त कोशिकाओं को निकाल दें तो बचे हुए भाग को plasma बोल देते हैं। यानी ये नीचे क्या बैठ गई हैं, बोले रक्त कोशिकाएं बैठ गई हैं। तो यहां पर plasma को हम एक सूत्र के रूप में लिख दिया कि plasma बराबर रक्त माइनस रक्त कोशिकाएं, यानी plasma बराबर blood माइनस ब्लड सेल, यानी रक्त कोशिकाओं को रक्त में से निकाल दें तो बचा हुआ भाग क्या है, plasma. तो रक्त को निकाल के इसी वायल में रखने पर रक्त कोशिकाएं अपने आप ही नीचे बैठ जाती हैं ऐसे, और ऊपर वाला भाग plasma बच जाता है। अब दोस्तों नीचे वाला जो भाग है वो क्या है, बोले नीचे वाले भाग में रक्त कणिकाएं हैं, यानी ब्लड सेल्स हैं। तो ब्लड सेल्स यानी फॉर्म्ड एलिमेंट है, और वो कुल plasma का कितना है, बोले 45%, सॉरी कुल रक्त का कितना है 45%, क्योंकि 55% तो plasma हो गया और 45% हो गई रक्त कणिकाएं। तो इस तरीके से दोस्तों आपको यहां पर ध्यान रखना है कि plasma और रक्त कणिकाएं दो भाग हैं, इनका परसेंटेज ध्यान रखना है। अब हम बात करेंगे कि जो रक्त कणिकाएं कौन कौन सी हैं, बोले लाल रंग की होती हैं, लाल रुधिर कणिकाएं दोस्तों ये दिख रही हैं, ऐसी होती हैं, ये rbc हैं। ये क्या है, rbc, लाल रक्त कणिकाएं, इनको क्या बोलते हैं शॉर्ट में, रेड ब्लड सेल्स यानी rbc. ठीक है दोस्तों, ऐसे ही इनका एक वैज्ञानिक नाम है erythrocyte. क्या है, erythrocyte, यानी ये लाल रंग की हैं इसलिए erythrocyte नाम है इनका। ठीक दोस्तों, ऐसे ही दूसरी प्रकार की कोशिकाएं हैं श्वेत रुधिर कणिकाएं, यानी व्हाइट ब्लड कार्पसल्स, यानी व्हाइट ब्लड सेल्स, जिनको हम leukocyte भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, leukocyte. यानी ये वाली देखो, ये अलग अलग प्रकार की हैं। जब हम wbc के प्रकार पढ़ेंगे तब इनको बताएंगे कि ये कितने प्रकार की हैं। तो ये wbc हैं, उनकी आकृति अलग अलग दिख रही है, तो वहां पर wbc वाले पार्ट में हम इनको पढ़ेंगे। ठीक दोस्तों, ऐसे ही तीसरा जो रक्त कोशिका होता है बिंबाणु यानी platelet, और इन्हीं को हम thrombocyte भी बोलते हैं। और ये thrombocyte देखो ऐसी होती हैं, ऐसी होती हैं, और जब सक्रिय हो जाती हैं, एक्टिव हो जाती हैं, तो कुछ ऐसी दिखती हैं। तो इस प्रकार से इस रक्त में तीन प्रकार की कोशिकाएं हैं, rbc, wbc और प्लेटलेट्स। तो दोस्तों यहां पर हमारे रक्त के अंदर ये चीजें हैं। जब हमने बाहर निकाल के रख दिया तो बोले plasma अलग हो गया, रक्त कोशिकाएं अलग हो गई, लेकिन हमारे रक्त में ये घूमती रहती हैं, यानी सारा रक्त है वो एक तरीके से मिक्स होके घूमता रहता है, ऐसे एक अलग-अलग नहीं दिखता है। तो दोस्तों अब यहाँ हम बात करेंगे कि जो plasma है उसके संगठन की बात करेंगे, वन बाय वन पढ़ेंगे कि plasma में ऐसी क्या चीजें हैं। इसको देख लिया पीले रंग का है, लेकिन ऐसी क्या चीजें हैं इसके अंदर, और ऐसे ही रक्त में क्या-क्या चीजें हैं। तो बोले रक्त के अंदर बोले plasma है मेन भाग तो, तो plasma में क्या-क्या पदार्थ हैं और रक्त कणिकाएं कौन-कौन सी हैं। तो रक्त कणिकाओं को हम अलग भाग में पढ़ेंगे। plasma का संगठन अभी पढ़ने वाले हैं कि plasma के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, Composition of plasma। तो बोले plasma के अंदर लगभग 90 से 92% तो जल ही होता है। बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है ना दोस्तों।
सेवन स्टार दे देते हैं। तो इसलिए ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है, plasma में जल का प्रतिशत कितना होता है। अब plasma में जल के अलावा क्या है? बोले घुले हुए पदार्थ हैं। क्या है घुले हुए पदार्थ? क्योंकि वो तरल ही तो है ना, तो उसमें कुछ पदार्थ घुले हुए हैं, डिजोल्व सब्सटेंस हैं, और वो पदार्थ कार्बनिक और अकार्बनिक हो सकते हैं, मतलब ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक हो सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम यहाँ जो एक फेमस क्वेश्चन आता है कि जो plasma के अंदर plasma protein होते हैं मेन रूप से, ठीक है ना, घुले हुए पदार्थों की बात कर रहे हैं, तो क्या होते हैं plasma protein, यानी घुलित पदार्थ कौन कौन से हैं? तो बोले पहला है plasma protein और इनका प्रतिशत होता है छह से आठ परसेंट। यानी यहाँ पर plasma के अंदर हम देखा कि टोटल जो plasma उसका नब्बे परसेंट तो क्या है, नब्बे से बानवे परसेंट तो जल है और प्रोटीन इतने हैं, बाकी बचे हुए सारे पदार्थ हैं। तो अन्य पदार्थ कौन कौन से हैं? बोले plasma में पोषक पदार्थ भी हैं, क्योंकि हमने पाचन तंत्र में जो खाया था वो कहाँ चला गया? बोले वो रक्त में चला गया था पचन के बाद में। तो क्या क्या चला गया था रक्त में? ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, वसीय अम्ल, विटामिन, ये सब हमने पाचन तंत्र में पचाए थे और ये रक्त में आ गए हैं। तो रक्त में अब कहाँ पर है? ये plasma के अंदर है। ऐसे ही हमने खनिज लवण भी खाए थे, जिनमें आप कह सकते हैं ये सारे खनिज लवण, यानी sodium ion, potassium ion, chloride ion, magnesium ion, bicarbonate ion, calcium ion और फास्फेट आयन, ये सारे के सारे क्या हैं दोस्तों? ये सारे खनिज लवण हैं और ये भी इस plasma के अंदर हैं। तो plasma में पोषक पदार्थ और खनिज लवण हैं, ठीक है ना। प्रोटीन तो है ही, लेकिन ये तो आप कह सकते हैं भोजन के माध्यम से plasma के अंदर आए हैं। अब plasma में कुछ उत्सर्जी पदार्थ भी हैं, यानी बेकार की चीजें जो शरीर से बाहर निकलनी जरूरी हैं। तो ये बोले हर कोशिका से निकल के आती हैं। वो तो कौन कौन से पदार्थ हैं उत्सर्जी पदार्थ, एक्सक्रीटरी सब्सटेंस कौन कौन से हैं? बोले plasma में एक तो यूरिया होता है, यूरिक अम्ल होता है और पित्तवर्णक होते हैं। पित्तवर्णक जिनके नाम हमने बताए थे पित्तरस में, बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन, और उन्हीं के कारण इसका रंग थोड़ा सा पीला होता है, ठीक है दोस्तों। तो यूरिया भी एक उत्सर्जी पदार्थ है, यूरिक अम्ल भी, ये खतरनाक है, बाहर निकलने जरूरी है, तो मूत्र के रूप में बाहर निकलते हैं। पित्तवर्णक है वो पित्तरस के साथ में बाहर निकल जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से उत्सर्जी, इस प्रकार से उत्सर्जी पदार्थ भी हैं। कुछ अन्य पदार्थ भी हैं जो हमारे शरीर की क्रियाओं के लिए जरूरी हैं, और वो हैं हार्मोन और एंजाइम, ये भी plasma में है। तो दोस्तों आपने यहाँ देखा plasma में ये सारी चीजें हैं, बड़ी ही इंपॉर्टेंट हैं। plasma के अंदर plasma protein भी है, पोषक पदार्थ भी हैं, खनिज लवण भी हैं, उत्सर्जी पदार्थ भी हैं और हार्मोन और एंजाइम्स भी हैं। तो इस तरीके से plasma का संगठन है। अब दोस्तों हम देखेंगे कि जो plasma के अंदर जो हमने प्रोटीन की बात की, यानी plasma में बताया था कि plasma में छह से आठ परसेंट प्रोटीन होते हैं, ये प्रोटीन कौन-कौन से होते हैं? तो plasma में पाए जाने वाले प्रोटीन्स को हम plasma protein बोलते हैं और इनका निर्माण कहाँ होता है? बोले यकृत में यानी लीवर में होता है। Very very important question, plasma proteins का निर्माण कहाँ होता है? बोले यकृत में होता है। अब ये plasma protein अलग-अलग प्रकार के हैं, जिनमें पहला जो प्रकार है वो है albumin, दूसरा globulin, तीसरा fibrinogen, चौथा prothrombin, यानी इस तरीके से plasma प्रोटीन्स हैं। albumin जो है ये अपने आप में आप कह सकते हैं सर्व सबसे, सबसे अधिक मात्रा में, यानी सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला, सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। यानी plasma के अंदर सबसे ज्यादा कौन सा प्रोटीन होता है? तो बोले albumin होता है। albumin काम क्या करता है? बोले वैज्ञानिक हिसाब से बोले तो albumin क्या करता है? रक्त में परासरण दाब यानी blood के ऑस्मोटिक प्रेशर का रेगुलेशन करता है, यानी नियमन करता है, यानी रक्त के परासरण दाब को बनाए रखता है। अब दोस्तों ये परासरण दाब क्या चीज है? तो बोले हम ऐसा समझ लेंगे कि हमारे रक्त में क्या है? albumin. रक्त में क्या है? albumin. ये प्रोटीन किसने बनाया? बोले यकृत ने बनाया और रक्त में आ गया। और ये क्या करेगा? बोले रक्त में जल की मात्रा बनाए रखेगा, जल की मात्रा बनाए रखना इसका काम है। यानी अभी हम बात करेंगे कि albumin जो है हमारे रक्त में है और रक्त में क्या कर रहा है, ये जल की मात्रा को बनाए रख रहा है। यानी जितना albumin हमारे अंदर रहेगा उतना ही रक्त में जल रहेगा। यानी कुल मिला के अगर बात करें तो जितना ज्यादा जल रहेगा उतना ही रक्त का आयतन रहने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो यहां पर हम बात करेंगे albumin ने रक्त में जल की मात्रा बना ली, लेकिन अगर albumin कम हो गया तो बोले albumin कम कब होगा? बोले लीवर काम नहीं करेगा तब। तो लीवर काम नहीं करेगा तो albumin कम होगा, और albumin कम होगा तो क्या है, हमारे रक्त में जल की मात्रा कम हो जाएगी। लेकिन वो जल कहाँ जाएगा? बोले रक्त से निकल के बाहर शरीर के भागों में, ऊतकों में चला जाएगा और हमारे अंदर सूजन आ जाएगी। यानी लीवर फेल होता है तो albumin कम, और albumin कम तो जल की मात्रा कम और शरीर में सूजन आ जाती है। दोस्तों इस प्रकार से albumin का ध्यान रखना है। ऐसे ही globulin, globulin क्या बनाता है? बोले globulin तीन टाइप का है, alpha globulin, beta globulin and gamma globulin. तो दोस्तों जो अल्फा व बीटा है ये तो हीमोग्लोबिन का निर्माण करता है, और जो गामा है वो एंटीबॉडी का निर्माण करता है। इसीलिए दोस्तों एंटीबॉडीज को इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इम्यूनोग्लोबुलिन्स, इम्यूनोग्लोबुलिन। अब एंटीबॉडी कौन से प्रोटीन की बनी हुई है? बोले गामा globulin प्रोटीन की बनी हुई है। एंटीबॉडी कौन से प्रोटीन की बनी हुई है? गामा globulin प्रोटीन की। भाई इम्यूनो यानी प्रतिरक्षा तंत्र से संबंधित शब्द हो गया, तो एंटीबॉडी प्रतिरक्षा करती है और globulin प्रोटीन से ये बनी हुई है, तो इनको इम्यूनोग्लोबुलिन बोल दिया। ऐसे ही दोस्तों fibrinogen और prothrombin नाम के दो प्रोटीन और हैं जो plasma में होते हैं और यकृत इनको बनाता है। दोनों के दोनों प्रोटीन रक्त का थक्का बनाने में सहायक होते हैं, यानी they help in the formation of blood clot. जब रक्त कट लग जाए तो रक्त बहने लगता है, तो रक्त का थक्का बनाते हैं ये प्रोटीन। हालांकि रक्त का थक्का निर्माण की प्रक्रिया हम अलग से पढ़ेंगे और उसके अंदर बताएंगे कैसे बनता है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। plasma protein हमारे लिए बड़े इंपॉर्टेंट है, plasma का संगठन भी हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, और रक्त का जो संगठन है इसमें plasma और रक्त कणिका कणिकाओं के बारे में हमने पढ़ा, और ऐसे ही रक्त का एक इंट्रोडक्शन पढ़ा जो बड़ा ही इंपॉर्टेंट था। तो दोस्तों यहाँ पर इस क्लास के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं और ये सारे के सारे क्वेश्चन बड़े ही सामान्य और इंपॉर्टेंट हैं, यानी कहने का मतलब पढ़ने में बड़े इजी से लगे, लेकिन आपको इनको एक बार पढ़ना है और ध्यान रखना है कि यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो दोस्तों आपको रोजाना ऐसे ही क्लासें मिलती रहेगी आपके अपने YouTube channel science on WiFi पर। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें और साथ में अन्य बच्चों तक भी ये पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.